Welcome to new episode of Singh Auto Zone. दोस्तों, अगर मैं कहूं कि एथर एनर्जी के बाद अगर कोई और कंपनी जिसने सबसे ज्यादा लोकलाइजेशन पर फोकस किया है, खुद की आर एन डी के साथ प्रोडक्ट तैयार किया है, या मैं electric स्कूटर्स की और की बात कर रहा हूं, तो वो है IIT Hyderabad incubated EV startup Pure EV. आपने Pure Ev के जो electric स्कूटर एप्लूटो सेवन जी के बारे में जरूर सुना होगा। तो उनकी टीम ने, रिसर्चर्स ने भारत की पहली सेल्फ रिपेयर लिथियम आयन बैटरीज को बनाया है। जैसा कि इसके नाम से क्लियर है, कोई भी डिटेक्ट कोई दिक्कत आती है बैटरी में तो सेल्फ रिपेयर करने की इनमें क्षमता रहेगी। और इसका उन्होंने नाम रखा है batrix faraday सिस्टम। ये सिस्टम ना सिर्फ किसी लिथियम आयन बैटरी में कोई दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम है, कोई इशू है, उसको डिटेक्ट करता है, उसका जो इशू है उसको दूर भी करता है, उसकी प्रॉब्लम को दूर भी करता है बाय सेल्फ रिपेयर। ये सारा सिस्टम एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड एल्गोरिथम है जो कि सारे डिटेक्ट करता है। जैसे हम सब जानते हैं कि जो कंप्लीट लिथियम आयन बैटरी पैक रहता है उसमें मल्टीपल सेल्स होते हैं जिनको सीरीज में वेल्डिंग किया जाता है। इन केस अगर एक सेल भी डाउन होता है, वीक होता है, तो उससे ओवरऑल जो पूरी बैटरी पैक की परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस है उस पर असर पड़ता है। और सबसे बड़ी दिक्कत है कि इतनी सारी बैटरी सेल में से कौन सा वीक है उसको पता करना भी कोई इजी नहीं रहता है। तो ऐसे में जो batrix faraday सिस्टम है इससे काफी इजी हो जाता है किसी वीक बैटरी सेल का पता लगाना, और उसको अगर वो ज्यादा ही बिल्कुल बिल्कुल डेड है वो बैटरी पैक सेल, तो उसको बिल्कुल निक-, निकाल कर इजीली उसको आप चेंज कर सकते हो। अदरवाइज अगर थोड़ा वीक है उस केस में भी जो उसकी ओवरऑल जो वोल्टेज है, एम्पियर है, उसको बैलेंस रखा जाता है। अभी तक मैंने किसी और ईवी startup से या मेन स्ट्रीम कंपनी से इस तरह के, अ, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड जो बैटरी पैक सिस्टम है मैंने पहले नहीं सुना है, फर्स्ट टाइम ऐसा सुन रहा हूं। और बिल्कुल ये एक प्राउड मोमेंट भी है, इसको कह सकते हैं हम कि इतनी अचीवमेंट, इतनी आर एन डी के थ्रू हमारी कंपनीज, खुद की इंडियन कंपनीज इतना अच्छा एक वर्ल्ड क्लास प्रोडक्ट तैयार कर रहे हैं। इस batrix faraday सिस्टम की जितनी भी टेस्टिंग थी उसको कंप्लीट कर लिया गया है और Pure Ev के जो भी ऑलरेडी मार्केट में जो पांच electric व्हीकल्स है, प्रोडक्ट हैं, लाइक एप्लूटो सेवन जी, एट्रेंस नियो और एट्रेंस इग्नाइट, एट्रॉन प्लस, इस तरह के सभी प्रोडक्ट पर इसका इस्तेमाल किया जाएगा। तो इसके लिए पूरी रिसर्च टीम को एक बड़ा सा थम्स अप जरूर बनता है। एक और अपडेट है वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूं Pure Ev से। ये वही है कि उन्होंने एक ज्वाइंट वेंचर किया है सी I S R यानी कि central electrochemical research institute Karaikudi.
इनके पास लिथियम बैटरीज का पूरा एक, हम कह सकते हैं कि पूरी इनके पास डेवलपमेंट है, उन्होंने खुद की डेवलपमेंट की है और एक एमयू साइन किया गया है जिसके साथ मिलकर दोनों इस पूरी लिथियम battery technology को और ज्यादा डेवलप करेंगे और उम्मीद कर सकते हैं कि बहुत जल्द ये मैन्युफैक्चरिंग भी शुरू करेंगे। जो लिथियम बैटरी के सेल हैं जो कि अभी भारत में नहीं बन रहे हैं, उनकी प्रोडक्शन भी ये मिलकर स्टार्ट करेंगे, क्योंकि ये technology C I S R S R के पास है, तो वो दोनों मिलकर इस पर काम शुरू कर सकते हैं। कोई भी ऐसा अपडेट निकल कर आएगा तो बिल्कुल आपके साथ शेयर करूंगा सबसे पहले। फिलहाल आज के लिए इतना ही। आपका क्या कहना है Pure Ev के बारे में, इस रिसर्च के बारे में जो खुद आर एन डी इतना कर रही है उसके बारे में आपका क्या कहना है, कमेंट में जरूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।